तो भैया ये ट्रैक्टर आपने बहुत बार देखा होगा, लेकिन सुपर प्लस और 4WD की बैजिंग के साथ में पहली बार देखा है। भैया ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि ये ट्रैक्टर वाकई में मैं यदि बात करूँ तो सुपर प्लस और 4WD के साथ में पहली बार आया है। पहले बदलाव की बात।
दूसरी बड़ी बात करें बदलाव की तो यहाँ पर जो ब्रेक प्रेशर प्लेट है और क्लच ब्रेक प्रेशर प्लेट है, वो अब आप यहीं से एडजस्टमेंट कर पाएँगे बिना गियर हाउसिंग खोले भाई साहब। और ये जो फीचर्स है ना, फ़िलहाल किसी और कंपनी के पास नहीं है।
और शानदार यदि सबसे बड़ी बात की जाए तो इस ट्रैक्टर के अंदर dual acting hydraulic balance type power steering का इस्तेमाल किया गया है। और यहाँ पर भैया आप देखो सिलेंडर के ऊपर प्रॉपर प्रोटेक्शन कवर कंपनी ने लगा के दिया हुआ है। और इस ट्रैक्टर की जो फोर व्हील ड्राइव की शाफ्ट है ना, ये आपको करारो ड्राइव टेक कंपनी की मिलेगी, जो कंपनी के अंदर जेसीबी का गियर बक्सा आ जाती है भैया फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट में मजबूती की।
अब बात आता है।
तो यहाँ पर कंपनी ने वही four wheel drive shaft use की हुई है, जो कि आपको आईसर के पाँच सौ इक्यावन फोर व्हील ड्राइव के अंदर देखने के लिए मिलेगी। तो मजबूती, परफॉर्मेंस और लाइफ का तो भैया मुद्दा ही खत्म हो जाता है।
भाई साहब आई
आईसर कंपनी अपने हर एक मॉडल को अब जो है भैया सुपर प्लस वेरिएंट के साथ में लॉन्च करती जा रही है। इससे भैया ट्रैक्टर के अंदर पीटीयू के अंदर आपको खास तौर से इन्हेंसमेंट देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि आईसर चार सौ पचासी में पहले आपको अड़तीस एचपी की पीडीयू मिलती थी, अब तैंतालीस एचपी की मिलेगी। वैसे ही भैया इस ट्रैक्टर के अंदर पहले चौंतीस एचपी की मिलती थी, लेकिन अब कितने एचपी की मिलेगी वो तो भैया सस्पेंस है, वीडियो में आपको पता चल ही जाएगा। तो दोस्तों ये है आईसर का इंडिया में recently launch Eicher super plus five star model है, 4WD के साथ में आता है, टोटल साइड शिफ्ट गियरबॉक्स मिल जाता है। सबसे पहले हम इसके कुछ स्पेसिफिकेशन की बात कर लेंगे, इंजन स्पेसिफिकेशन के अंदर कंपनी ने क्या चेंजेस किए हुए हैं। उससे पहले दोस्तों कर दें वीडियो को प्यारा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में दबा दें भैया फॉलो का बटन। सबसे पहले तो दोस्तों मैं यदि बात करूं इस ट्रैक्टर के अंदर फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट किस कंपनी की ली गई है, तो यहाँ पर भैया कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर आप ये देख लो करारो ड्राइव टेक की जो है भैया इसके अंदर फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट का उपयोग किया हुआ है। इससे दोस्तों अब आपको जो इसमें लाइफ है और जो भरोसा है वो जेसीबी के गियर बक्सा की तरह देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ पावर स्टीयरिंग के अंदर कंपनी ने dual acting hydraulic balance type power steering का यूज किया हुआ है, जिससे आपको स्मूथनेस, परफॉर्मेंस, लाइफ टाइम भैया बहुत अच्छी देखने के लिए मिलेगी और टर्निंग रेडिएशन बहुत ज़बरदस्त देखने के लिए मिलेगा। टर्निंग पॉइंट जो आपको मिलेगा ट्रैक्टर के अंदर कटिंग में, और सिलेंडर के ऊपर कंपनी ने फुल्ली मेटल का प्रोटेक्शन कवर लगा के दिया हुआ पाँच एम एम की चादर के साथ में। साथ ही फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट जो है भैया आपको इस ट्रैक्टर के अंदर non cross heavy duty company fitted देखने के लिए मिलेगी, जिसके अंदर दोस्तों अब भैया पानी वगैरह जाने, हवा पानी का कोई चांस ही नहीं है। और इसमें आप स्पेशल पर्लिंग जैसे कामों को कर सकते हैं। और फ्रंट बम्पर तो भैया इस ट्रैक्टर के अंदर आईसर ने पाँच सौ इक्यावन वाला लगा दिया है, जिसमें आपको लगभग लगभग पचहत्तर के जी का heavy duty company fitted weight देखने के लिए मिलेगा। टायर वगैरह की यदि हम बात करें तो एमआरएफ कंपनी का टायर मिलेगा। अगला टायर जो है कंपनी ने आठ अठारह का इसके अंदर लगा के दिया हुआ है। और पिछले टायर की यदि हम बात करें तो यहाँ भी भैया अब आपको इस ट्रैक्टर के अंदर एमआरएफ का ही टायर मिलेगा और पिछला टायर जो है तेरह छः अट्ठाईस का देखने के लिए मिल जाएगा।
साथ ही साथ दोस्तों, इस ट्रैक्टर के अंदर जो फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट की पावर है वो इस ट्रैक्टर के इंजन के मिड से जाती है, जो कि फ्रंट व्हील तक जाके पावर को सप्लाई करती है। अब बात आ जाती है भैया इसके मेन मुद्दे की, इसकी पावर क्षमता जनरेटिंग की, कि भैया ये कितनी पावर निकाल के देने वाला है। तो यहाँ पर भैया जो इंजन लगा हुआ है इस ट्रैक्टर के अंदर 2500 सीसी का तीन cylinder four stroke direct injection natural aspirated Bosch company के फ्यूल इनलाइन पंप के साथ में आने वाला 40 horse power perfect RC registration बोल दो और 42 हॉर्स पावर कैटेगरी का तगड़ा इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि लगभग लगभग 178 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जनरेट करके देने वाला है। और यहाँ पर जो एयर क्लीनर है भैया, आपको भारतीय ट्रैक्टर का इतिहास गवाह है कि भैया इस एयर क्लीनर के अंदर कितना मेंटेनेंस आता है। मुझे नहीं लगता इसको बताने की ज़रूरत है किसी किसान भाई को। और रेडिएटर के अंदर तो भैया वाटर कूल्ड इंजन आपको इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखा रहे हैं आइसर का सबसे प्रीमियम क्वालिटी का ट्रैक्टर आईसर 380 five star super plus four wheel drive. मतलब इस ट्रैक्टर का जो लुक है, पावर है, वो आपको ज़बरदस्त देखने के लिए मिलेगी। फाइव स्टार रेटिंग है, मतलब भैया मज़ा आपको पूरा पाँच स्टार वाला देखने के लिए मिलेगा। और इस ट्रैक्टर के अंदर भैया कंपनी ने फोर व्हील ड्राइव सीरीज़ में जब से इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया है, इस ट्रैक्टर की डिमांड कहीं ना कहीं पहले से भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। साथ ही साथ बैजिंग वगैरह आपको थ्री में ही देखने के लिए मिल जाती हैं, जैसे कि पाँच स्टार मॉडल के अंदर आती हैं। और पीडीयू पावर की मैं जैसे कि बात कर रहा था भैया, तो यहाँ पर देख लो सीधे मुद्दा बढ़ के भैया पैंतीस एचपी वाला हो चुका है। मतलब अब आपको इस ट्रैक्टर में पैंतीस हॉर्स पावर की मल्टी स्पीड पीडीयू मिलेगी। एक चीज़ और जहन में आ जाती भैया, क्लच कौन सा मिलेगा, तो डुअल क्लच दिया है कंपनी ने। पीडीयू के लिए पूरा क्लच अप्लाई करो और ट्रांसमिशन के लिए हाफ क्लच। अब भैया यहाँ पर भी एक ज़बरदस्त मज़ा, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की यदि हम बात करें ना, ये देखो भैया फुल्ली डिजिटली टाइप और एनालॉग टाइप परफेक्ट कॉम्बिनेशन के साथ में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और यहाँ पर यदि हम बात कर लें ड्राइवर के राइट तरफ, तो डीसी और पीसी लीवर मिल जाएंगे, जिसको आइसर जो है डीएल और पीएल बोलता है। ड्राइवर के राइट तरफ आपको जो है इस ट्रैक्टर के मेन चार गियर देखने के लिए मिलेंगे, एक रिवर्स का गियर मिलेगा। और साथ ही साथ भैया ब्रेक्स वगैरह की यदि हम बात करें तो ऑयल इमर्स मल्टीप्लेटेड ब्रेक आपको जो है इस ट्रैक्टर के अंदर मिलेंगे। और क्लच की यदि हम बात करें तो ये देखो, ये हाफ अप्लाई हुई, ये ये यहाँ पर आके ब्रेक लगा। हाफ अप्लाई में ट्रांसमिशन चलाओ, फुल अप्लाई में जो है आप इस ट्रैक्टर का पीडीओ ऑपरेट करने वाले हैं। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ यहाँ पर जो है भैया आपको इस ट्रैक्टर का लो और हाई का गियर मिल जाएगा। यहाँ पर भैया 12 वोल्ट की mobile charging connectivity with USB connectivity के साथ में मोबाइल स्टोरेज प्रीमियम क्वालिटी का दिया है आइसर ने, जिससे आप इस ट्रैक्टर के अंदर मोबाइल वगैरह स्टोर करके रख सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर का पीडीयू का सेपरेट लीवर मिलेगा।
यहाँ पर भैया 540 स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में मल्टी स्पीड मिलेगी। और इस ट्रैक्टर का कंफर्ट मुझे बहुत प्यारा लगा, जो कि पहले से ज़्यादा इन्हेंसमेंट हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पर यदि हम बात करें दोस्तों इसके कंफर्ट वगैरह की, तो सीट वगैरह भी कंपनी ने अब इस ट्रैक्टर के अंदर डीएलएक्स श्रेणी की देना शुरू कर दी है। अब इस ट्रैक्टर में कंफर्ट वगैरह और इन्हेंस हो चुका है। और यहाँ पर फेंडर वगैरह के जो डिस्टेंसिंग है वो भी काफ़ी अच्छी मैनेज करके आईसर ने जो है रखी हुई है। पिछले हिस्से में यदि हम बात कर लें दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर, तो यहाँ पर भी भैया आपको ज़बरदस्त बदलाव देखने के लिए मिलेंगे। वो क्या भैया, ये देखो आपको शानदार एकदम हैवी फिटिंग कर दी। पहले ये फिटिंग नहीं आती थी, सीधा पाइप निकाल के देते थे। तो यहाँ पर heavy duty company fitted single distributor valve मिलेगा। टॉपलिंग के अंदर तीन पॉइंट मिलेंगे, जिसको कंपनी ने एडीटी यानी कि fully automatically depth and draft control bar को और भी ज़्यादा इंप्रूव किया हुआ है। और इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्ट मुझे बहुत प्यारी लगती है, क्योंकि मानो ना मानो यार 40 हॉर्स पावर और 50 एचपी की श्रेणी भी में ना आपको इस ट्रैक्टर के अंदर साढ़े सत्रह अठारह सौ के जी की क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी मिल जाती है चालीस एचपी में, जो कि दूसरी कंपनियों के कई पैंतालीस एचपी ट्रैक्टर भी में नहीं मिलती। और पीटीयू तो भैया इस ट्रैक्टर का दिग्गज है ही, क्योंकि भैया 40 एचपी में 35 एचपी की PTU power Eicher multi speed के साथ दे रहा, तो भैया पावर का तो सवाल ही नहीं है, मुद्दा ही नहीं है। दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिल जाएगा, रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिल जाएगी, साथ ही एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार, और यहाँ पर भैया चौकोर वाली हेलोजन लाइट मिलेगी, ठीक है। अब भैया गोल वाली बंद कर दी है, नंबर प्लेट के लिए पहले से प्रोविजनल की हुई है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको कंपनी ने साइड में जो है इस ट्रैक्टर का टूल बॉक्स दिया हुआ है, जिसमें आप टूल वगैरह स्टोर करके रख सकते हो। और भैया अब आईसर की एक चीज़ मुझे पर्सनली उतनी मतलब अच्छी नहीं लगती कि जैसे कि वारंटी अब जो है आईसर के ट्रैक्टरों में मैं आपको मिलती है, लेकिन क्लियरली सेटिस्फेक्शन ये वाला नहीं मिलता कि भैया स्टिकर्स वगैरह लगा के आईसर को प्रॉपर देना चाहिए ताकि किसान को वो चीज़ पता चले। तो आईसर को ये चीज़ और करनी चाहिए। बाकी आईसर का कंप्लीट पैकेज यदि 40 एचपी में चाहिए तो भैया 380 सुपर प्लस फाइव स्टार तो है ही। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो बटन का दबा दो। जय जवान जय किसान।